कल बाबा होली कार्थ समझाए थे होली कार्थ क्या होता है होली कार्थ तीन तो मिनिंग बाबा समझाए एक होली मतलब होली किसकी होली परमातमा की बन गई होली होली दे है होली और एक होली का मतलब है जो हो गया होली भूल जाओ, बिंदी लगाओ, ये सबसे बड़ा कल्म उरली का पॉइंट था, कि हम सब कुछ छोड़ देते हैं, पुर्शार्ती हैं, सुद्ध सात्वी कान, कामकरोद लोग मुहांकार भी छोड़ रहे हैं, लेकिन ब्यार्त संकल्प ये पुर्शार्त में नीचे ले जा रह पुरानी बित्व बात को चिंता नहीं करना है, बिती को चित्व नहीं, बाबा क्या बोले, कि होली, दुनिया में भी क्या करते हैं, होली का जलाते हैं, होली का जलाते हैं, तो क्या जलाते हैं, उसमें सारा कचड़ा, गोबर, कोई अच्छा-च्छा कचड़ा भी, और सारा वाँ जमा करते हैं और जमा करके जला देते हैं यह हमारा यादगार है कि हमने बेर्थ संकल्पों को जलाया हमने अपने विकारों को जलाया इसकी यादगार में होली और जिस दिन हमारे बेर्थ संकल्प बेर्थ बोड़ बेर्थ करम यह सब जल जाते हैं तो हम क्या बन जाते हैं, तीसरा होली, होली मतलब होता है सुद्ध, पवित्र, स्वच्छ, हमारी मन बुद्धी स्वच्छ हो जाती है, और तब परमात्मा के बाबा के संग का रंग हमारे उपर चड़ता है, ये हमको सीव बाबा ने होली का आर्थ समझाया है तक मुणा आर्थ मुणा ये कि वैं जात Riderथ, स्वच्छ, हमारी मित्र, स्वच्छ, हमारी मन बुद्योंच, जव प्रभबा है, और त